दोस्तों इस बात में कोई दो राये नहीं है कि अबिनेता शहीरी टीवी इंडनेस्ट्री की कितनी बड़ी हथी है। पृता में पंड़ सीघ्ट इंदर्षी की कितनी गड़ी हस्ते अब तक जीतने भी सीरस में काम किया सविंदारों को बहुत खूपसूरती पर उतार कर अपना झा career को अभी नेताओं में तैंज करवा लिया है इसलिए तो साफ जाहिर होता है किसे सफलता के पीछे इनका कितना बड़ा संघर्श ही पा है लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं कि विनेता शहिर शेक ने जस तरह से अपने करियर को बनाने में काफी संघर्श किया उसी तरह इन्हों ने करियर चंगाने में 100 परसंट योगदान दिया है तब तो आज विनेत्रियां टीवी इंडस्ट्री पर आज कर रही हैं तो आखिरकार कौन है वो बिनेत्रियां और किस तरह से महरबान हुए अभिनेता शहिर शेक उनका करियर बनाने में अगर आप भी जाना चाहते हैं इसके अभिनेत्रियारिका फर्नांडिस का नाम सबसे पहले शुमार है जिनका करियर बनाने में अभिनेता शहिर शेक ने सबसे जादा योगदान दिया जैसा कि आपको मालूम ही होगा कि अभिनेत्रिय कर नड़ और तेलगो इंडस्ट्री के बाद टीवी इंडस्री में आए थी तो वहीं शहिर शेक ने इनका हर मोर पर साथ दिया और कदम से कदम मिला कर इनकी अक्टिंग में जबर्दस्ते योगदान दिया शायद यही वज़ा है कि अभिनेत्रियाइदिका फर्नांडेस सीरिल के जरिये काफी पॉपलर हुई और इने का सौर्टी जिन्दगी की टू पर क्या आप जानते हैं कि मिश्टी के किरदार से आज सभी की दिलों पर छाज आने वाली रियाश शर्मा को ये किरदार सिर्फ और सिर्फ अभिनेतार शहिर शेक की वज़ा से ही मिला था क्योंकि उन्होंने ही डारेक्टर से कह कर इने सीदर में कास्ष करवाया जिसके जर शेक ने 100% योगदान दिया जी हां बताने कि सीर्फ में जब द्रौपदी के किरदार के लिए ने अफ्रोच किया गया था तो इनकिला परवाय की वज़़े से डारेक्टर ने इस सीर्फ से निकालने के लिए वार्निंग दे दी थी पर अभिनेता शहिर शेक ने उस समय डा विनेत्रों में से किसके साथ सबसे ज़्यादा अच्छी लगी थी आप हमें उनका नाम कमेंच बॉक्स में कमेंच करके शरूर बताए और साथ ही टीवी जगत से जुड़ी ऐसी और मसालेदार खबरों के बारे में जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना आप हुले